हेलो स्टूडेंट्स, सो हमारा जब एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है तो चलिए हम अपना रिवीजन स्टार्ट करते हैं आपके chapter first the fish tale से। ओके, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, deep under the sea see the lovely coloured fish swimming peacefully, है ना, कि बहुत गहरे समुद्र में एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही कलरफुल फिश है जो कि स्विमिंग कर रही है बहुत शांति से। ओके, तो this is special poem in three lines is called the haiku. ये जो पोएम है इसको कहते हैं, ये जो थ्री लाइन की पोएम बनी हुई है यहाँ पे जो मैंने अभी आपको पढ़ के बताई, इसको कहते हैं हाइकू। ये जो पोएम है ये पॉपुलर है जापान में। ओके, और एक और हाइकू इन्होंने नीचे लिख के रखा हुआ है। हाइकू मीन्स होता है पोएम ही। ओके, तो ये भी हाइकू और एक नीचे एक और दी हुई है फिश के बारे में है, इसलिए हाइकू। फिर से पढ़ते हैं। The lake calm smooth still a fish jump up and returns ripple shake the lake. Okay, तो जो एक लेक है वो बहुत शांत है, बहुत स्मूथ है। स्टिल फिश जंप्स अप, तो जो फिश होती है क्या करती है, बीच बीच में जंप करती है ना। आपने जो नेट पे देखा होगा या टीवी पे देखा होगा, जो फिश होती है जब वो स्विम करती है उसके बाद जंप भी लेती है, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है कि एक बहुत ही शांत, बहुत स्मूथ जो सी है उसमें फिश जो है वो जंप कर रही है और रिटर्न कर रही है, वो जो उसमें लहरें उठ रही है ना उसके through. Do you know any poem about fish? तो आपको क्या कोई भी फिश की पोएम याद है? हमारे में तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा फेमस जो फिश की पोएम थी वो मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, है ना। तो हम उसको भी मान सकते हैं क्योंकि हम जिस पोएम को अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं हम उसको मान के चलें। ओके, तो here are some drawing made by children. तो कुछ यहाँ पे देखिए नीचे जो पिक्चर्स दी हुई है ये बच्चों ने बनाई है, you know, आप ही के जैसे, जैसे आप बनाते हो बिल्कुल वैसे उन्होंने यहाँ पर इतनी प्यारी प्यारी पिक्चर्स बनाई हैं फिशेस की। Try to use a square and triangle to draw a fish. तो ये बोल रहे हैं कि अब आप एक ट्राई कीजिए कि स्क्वायर और ट्राइंगल का यूज़ करके आप एक फिश बनाइए। तो क्या आप बना सकते हैं? देखिए मैं आपको यहाँ पे करके बता रही हूँ। ये रहा एक स्क्वायर और इसमें ट्राइंगल के थ्रू मैंने ये एक फिश बनाई है, right. Look for fish design around you on cloth, in painting, on mats etcetera. तो अब आपको क्या करना है कि जो भी अपने आसपास चीज़ें देखिए, कहीं पे भी आपको क्या फिश की कोई भी डिज़ाइन या कोई भी पैटर्न नज़र आ रहा है, आपके किसी भी क्लोथ में हो सकता है, पेंटिंग्स में हो सकता है, या जो मैट्स हमारे घर में होते हैं उनमें हो सकता है। Meen, Meen means a fish and Meenakshi is a girl whose eye look like a fish. Can you think of someone who has such eyes? तो मीन मीन्स क्या होता है? फिश। और जो मीनाक्षी होती है उसका मतलब होता है कि ऐसी लड़की जिसकी आंखें जो हैं वो बिल्कुल फिश की तरह हो, मतलब आंखों में फिश नहीं होगी, वो जो शेप होगा आंखों का वो फिश के जैसा होगा। अंडरस्टूड? तो उसको जैसे मीन मीन्स होता है, मीन हमारे हिंदी का वर्ड है और मीन का मीन्स होता है फिश। तो जो मीनाक्षी हुआ उससे बना कि मीनाक्षी जैसी, मतलब मीन के जैसी, मछली के जैसी आंखों वाली लड़की। Okay, Can you think of someone who has such eyes? तो क्या आप सोच सकते हैं कि कोई ऐसी लड़की होगी जिसकी आँखें ऐसी होती हैं? हाँ, draw face with fish eyes. तो आपको इस तरीके के शेप देके एक फिश का फेस आपको बना के देखना था, तो आप लोगों ने बनाया भी था फेयर कॉपीज में। Fishes can have very different sizes. तो जो फिशेज होती है उनमें बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट साइजेस होती है। The smallest fish is about one centimetre long. तो जो सबसे छोटी फिश होती है ना वो वन सेंटीमीटर लॉन्ग तक होती है। How long is the biggest fish you can imagine? तो अब आप बताइए कि आप कितना इमेजिन कर सकते हैं कि जो सबसे बिगेस्ट फिश होगी वो कितनी बड़ी होगी। तो हमने 18 मीटर लिखा था यहाँ पे। How many times longer is your big fish than the smallest fish? तो जब छोटी वाली, मतलब ये बोल रहे हैं कि आपकी जो बड़ी वाली फिश है वो कितनी ज़्यादा बड़ी है छोटी वाली से, कितने टाइम। तो जब छोटी वाली जो फिश थी वो वन सेंटीमीटर लॉन्ग है और हमारी जो बिगेस्ट है वो 18 मीटर लॉन्ग है, तो आप, आप खुद ही समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा है, है ना। वन सेंटीमीटर लॉन्ग सबसे स्मॉलेस्ट है और 18 मीटर हमने लिखा है, राइट। तो अगर सेंटीमीटर में अगर हम 18 मीटर को पहले हमको इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो in one metre there is 100 centimetre, है ना। तो 18 का मल्टीप्लीकेशन अगर 100 में करते हैं तो 1800 आ गया, मतलब कि ये 1800 टाइम्स बिगर है। ओके, कितने टाइम? 1800 टाइम्स बिगर है। The biggest fish is the whale shark. It is actually not a whale but is a big big fish. Whales are different from fish. तो जो सबसे बड़ी फिश होती है वो है व्हेल शार्क, और ये एक्चुअली कोई व्हेल नहीं है मगर ये सबसे बड़ी फिश होती है। Okay, whales are different from fish. जो व्हेल्स होती हैं वो फिश से बहुत डिफरेंट होती हैं। Whales breathe like we do. तो जो व्हेल्स होती हैं वो कैसे ब्रेथ करती है, कैसे सांस लेती है, जैसे हम लोग लेते हैं ना, बिल्कुल वैसे। थ्रू their noses, तो वो अपनी नोजेस के थ्रू लेती है, बट फिश जो होती है वो अपने नोजेस के थ्रू जो सांस है ना वो नहीं लेती है, वो ब्रेथ अपना नोज के थ्रू नहीं करती है। Okay, they take water, they take in water not air. वो पानी को ही अंदर लेती है, वो प-, हवा को नहीं लेती है। Okay, whale give birth to babies, मतलब कि जो फिशेस होती है ना वो क्या करती हैं, पानी को लेती हैं, जो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन होती है ना उसको यूज करती हैं, वो उसको लेती हैं। उनके हमने पढ़ा है ना गलफड़े होते हैं उनके, तो उसके थ्रू सांस लेती हैं। लेकिन जो व्हेल्स होती हैं वो डिफरेंट होती हैं फिशेस से, और वो नोज के, अपनी नोज के थ्रू सांस लेती हैं। Okay, they take water, okay not air. Whales give birth to baby but fish lay eggs. तो जो व्हेल्स होती है ना वो बेबीज को ही बर्थ करती हैं, है ना, उनके बच्चे होते हैं वो अंडे नहीं देती हैं, मगर जो फिश होती है वो ले, जो वो एग ले करती हैं, है ना, वो अंडे देती हैं। Okay, the whale shark fish look big and dangerous but is quite harmless, it does not attack humans. तो जो व्हेल शार्क होती है वो थोड़ी बड़ी है और डेंजरस लगती है, मगर वो थोड़ी मतलब बट वो क्वाइट हार्मलेस है है ना? मतलब इतनी ज़्यादा हार्मलेस मतलब वो परेशान नहीं करती है okay it does not attack human वो हमको मतलब जो ह्यूमंस हैं, उनको अटैक ही नहीं करती ओके ओके तो तब तक के लिए अभी आप इसको रीड करेंगे और यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं, उनका आंसर देने की कोशिश करेंगे ओके सो तब तक के लिए कीप प्रैक्टिसिंग स्टूडेंट्स।